इस वीडियो में हम देखेंगे IBPS RRB PO Pre 2016 में जो होने वाला है उसके लिए आपके एग्ज़ाम टाइम में Strategy क्या होनी चाहिए, कौन-कौन से क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने चाहिए और कैसे अपने टाइम को मैनेज करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हेलो, मेरा नाम Chandrahas है, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप सबको पता होगा कि RRB PO के एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो इसके लिए बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा था कि कुछ Strategy बताइए। जब मैंने लाइव सेशन किया था संडे को, तब पर बहुत सारे लोगों ने कहा था, रिक्वेस्ट की थी कि इस पर कुछ Strategy वीडियो बनाइए। तो इसी के तहत मैं ये वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ। यहाँ पे हम देखेंगे क्या-क्या आपके एग्ज़ाम में आएगा और कैसे उसको आपको मैनेज करना है टाइम के अकॉर्डिंग, तभी आप सफल हो सकते हैं इस एग्ज़ाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे कितने सब्जेक्ट इस बार होंगे प्री में, तो इसमें केवल आपको दो सब्जेक्ट पूछे जाने हैं। एक सब्जेक्ट आपका क्या है, मैथ्स है, या जिसे हम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड कहते हैं, और दूसरा आपका होने वाला है रीजनिंग। तो ये आपके केवल दो सब्जेक्ट यहाँ पे आएंगे, ओके। और इन दोनों सब्जेक्ट के बारे में बात की जाए तो इसमें से आपके 40 नंबर के क्वेश्चन आएंगे और इसमें से भी आपके 40 नंबर के 40 क्वेश्चन आएंगे, और टोटल अगर देखा जाए तो 80 क्वेश्चन आएंगे। और इनकी टाइमिंग क्या होगी, 45 मिनट, ओके। इतनी बात आपको समझ में आई कि 45 मिनट हैं और 80 क्वेश्चन आने वाले हैं। चलिए, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे बात होगी कि आपको कैसे इस एग्ज़ाम को क्लियर करना होगा। प्री में केवल दो ही आपको टेस्ट देने हैं, एक तो मैथ का देना है और एक रीजनिंग का देना है। तो अगर हम बात करें इसका कट ऑफ कितना हो सकता है, तो कट ऑफ इसका या किसी भी एग्ज़ाम का अगर आपको कट ऑफ निकालना हो मैक्सिमम कितना जा सकता है, या मतलब उससे ऊपर आप जाने की उम्मीद मत ही करिएगा। तो ये देखिए, जितने मिनट का वो एग्ज़ाम है कट ऑफ उससे हमेशा नीचे ही होगा। यहाँ पे एग्ज़ाम कितने मिनट का है, 45 मिनट का ये एग्ज़ाम है, तो कट ऑफ की उम्मीद आप रखिए कि ये 45 मिनट ही आपका कट ऑफ या उससे नीचे होगा। और अगर सही में बात की जाए तो ये आपका कट ऑफ 40 नंबर के आसपास रहने की उम्मीद है। बहुत सारे लोग कहेंगे कि 40 नंबर बहुत ज़्यादा हो सकता है, मैं 40 नंबर के आसपास कह रहा हूँ, इससे नीचे भी हो सकता है और ऊपर भी। नीचे का मतलब क्या है कि ये डिपेंड करता है कि आपका एग्ज़ाम कैसा हुआ है सारे बच्चों का, ओके। बहुत सारे लोग समझ नहीं पाते हैं इस बात को कि अगर आपका एग्ज़ाम अच्छा हुआ है तो बहुत सारे लोगों का भी एग्ज़ाम अच्छा हुआ होगा। मतलब अगर पेपर सिंपल है तो एग्ज़ाम बहुत अच्छा हुआ होगा बच्चों का, तो कट ऑफ भी उसी हिसाब से ऊपर हो जाता है। लेकिन ये 45 नंबर से ऊपर जाने की कोई उम्मीद नहीं होती है। तो 40 के आसपास अगर आप रहते हैं, मतलब आपके अगर 38 नंबर से लेकर के बयालीस नंबर तक हैं, इसी के बीच में कट ऑफ रहना है या सैंतीस कह लूँ, तो आप एकदम सेफ जोन में हैं, एकदम पक्का समझिए अपने आप को कि आपका सिलेक्शन प्री में तो हो ही जाना है। तो इसके आसपास अगर आप क्वेश्चन कर लेते हैं 45 मिनट में लगभग आप अगर 38 से 42 नंबर तक के क्वेश्चन कर लेते हैं, एक्यूरेसी अच्छी है आपकी, तो समझिए कि आपका सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगा। लेकिन ये 38 से 42 नंबर पाना कि आपके लिए आसान होगा या कठिन होगा, ये देखने वाली बात होती है। तो यहाँ पे आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप किस किस क्वेश्चन को पिक करते हैं अपने एग्ज़ाम टाइम में करने के लिए। ये आपको घर से ही सोच के जाना होगा कि आपको कौन सा क्वेश्चन करना है और कौन सा क्वेश्चन नहीं करना है। अगर आप एग्ज़ाम टाइम में बैठ के क्वेश्चन देख के सोचेंगे फिर तो हो गया, फिर नहीं हो सकता है। तो चलिए हम देख लेते हैं सब्जेक्ट वाइज। अगर हम मैथ में पूछा जाए तो क्या क्या आ सकता है। 40 नंबर का पूरा पेपर होगा तो 5 नंबर का तो आपका क्या आएगा, अप्रॉक्सीमेशन तो आना ही आना है, अप्रॉक्सीमेशन सिंप्लीफिकेशन 5 नंबर का। इसी तरह 5 नंबर का आपका क्या आएगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगा, ये भी आपका फिक्स है। और 5 नंबर की क्या आनी है आपकी, नंबर सीरीज, ठीक है, ये भी आपको पता ही होगा। ओके, ये पाँच पाँच नंबर के ये 3 सेट तो आपके एकदम फिक्स ही होते हैं। फिर बात करते हैं यहाँ पे डीआई की, तो डीआई आपकी लगभग 15 नंबर की डीआई आएगी, 3 डीआई आने की उम्मीदें हैं, हो सकता है 2 डीआई भी आए। फिर आपका अगर ये पाँच पंद्रह नंबर की डीआई आती है 3, तो 10 नंबर की यहाँ पे क्या आएंगे, वर्ड प्रॉब्लम्स, जो कि आपके अर्थमेटिक का पोर्शन होते हैं कि आपके time and work, time speed distance, profit and loss, C I S I, इन सब से मिला के क्वेश्चन बनेंगे आपके, ये 10 नंबर के। तो डीआई में अगर 5 नंबर कम होता है, 10 नंबर की डीआई आती है, तो ये 5 नंबर इसमें ऐड होगा, और इसमें 5 नंबर कम होगा तो ये 5 नंबर इसमें ऐड होगा। मतलब आप इसे आसानी से सफल कर सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं रीजनिंग से। तो रीजनिंग में 5 नंबर का आप लोगों का जो सबसे फेवरेट टॉपिक है Syllogism, ये तो आएगा ही आएगा। और 5 नंबर में आपका क्या आएगा, और 5 नंबर में इनइक्वलिटीज़ हैं जो आएंगी। और फिर आगे आपका देखते हैं तो 3 नंबर में डायरेक्शन सेंस से आपका क्वेश्चन आएगा, ये भी आपका लगभग फिक्स ही है। और इसी तरह 3 नंबर से आपका क्या आ सकता है क्वेश्चन, ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो ये आपका लगभग सेट पूरा होता है, 5 5 10, 3 13 और 3 16। और इसी तरह एक आपका और सेट आएगा 3 नंबर का, जो क्या, जो कि क्या होगा, ऑर्डरिंग का। ऑर्डरिंग का मतलब आप समझते हैं ना कि दे देते हैं जैसे राम मोहन से बड़ा है या राम का वेट मोहन से ज़्यादा है, उसका उससे कम नहीं, ये वाला आपका 3 नंबर का आएगा। फिर इसके बाद बाकी का जो कुछ भी बचता है वो सारा आपका अरेंजमेंट से आएगा, ठीक है। अरेंजमेंट में आपको दे सकते हैं, कैसे अरेंजमेंट दे सकते हैं, एक अरेंजमेंट आपका हो सकता है किस तरीके का, जैसे आपका सर्कुलर अरेंजमेंट हो गया। सर्कुलर अरेंजमेंट में देंगे भी क्वेश्चन तो कैसे, ये होगा तो 2 पैरामीटर का, ध्यान रखिएगा होगा 2 पैरामीटर का, लेकिन यहाँ पे जो बैठाना होगा लोगों को, या तो वो सेंटर की तरफ फेस करके बैठे होंगे या तो बाहर की तरफ फेस करके बैठे होंगे। एक आपका लीनियर अरेंजमेंट आ सकता है, चाहे वो सिंगल रो का हो चाहे डबल रो का हो। इसी तरह से एक दो पजल्स भी यहाँ पे आ सकते हैं। तो बाकी का सारा काम इन्हीं सारे चैप्टर से आना है। अरेंजमेंट, पजल और ये सारी चीज़ें जो भी आ जाती हैं आपकी मिला जुला के सब इसी में से आएगा, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे ये तो आपका पूरा टोटल सिलेबस हो जाता है कि यहाँ यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछे जाने हैं। अब आपको ये 40 नंबर जो मैं कह रहा हूँ 38 से 42, और यहाँ पे आपको क्या रख के चलना है, अपना जो स्कोर रख के चलना है, हमेशा जो ऊपर वाली वैल्यू है 42 तक आपको यहाँ पे नंबर लाने की सोचनी होगी। लोग क्या करते हैं कि जैसे बता दिया कहीं पे कट ऑफ, आपने वेबसाइट पे पढ़ लिया कि आरआरबी का कट ऑफ रहने की उम्मीद है 35 नंबर, तो लोग इस 35 नंबर की तैयारी करते हैं, जबकि वो भूल जाते हैं कि इस 35 नंबर की तैयारी करेंगे तो कभी सिलेक्शन नहीं हो सकता है। आपको हमेशा अपने गोल से ऊपर की तैयारी करनी है। 35 नंबर कट ऑफ हो तो आपके लिए अच्छी बात है ना, आप 42 नंबर पर नुकसान तो करेगा नहीं, तो आप 42 से 45 नंबर की तैयारी करिए, ताकि आप अगर इतने नंबर का अगर अटेम्प्ट करके आएंगे तो आपका एकदम 100% श्योर है कि सिलेक्शन होना ही होना है, एक्यूरेसी अगर आपकी सही है तो। तो ये आपको इस तरह से हिसाब लगाना होगा। कभी भी जो आपको लोअर नंबर मिलता है, जितना कट ऑफ दे दिया कि 35 नंबर कट ऑफ होगा, तो इसकी तैयारी करेंगे तो सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। चलिए अब देखते हैं कि ये 40 नंबर हम पा कैसे सकते हैं। देखिए 5 नंबर के जो अप्रॉक्सीमेशंस होते हैं ये तो आप 5 के पाँचों पा सकते हैं, बहुत ही आसान आएंगे, बहुत ज़्यादा टफ नहीं होते हैं। ध्यान रखिएगा जो आरआरबी का जो लेवल होता है पीओ का, वो आपका जो आईबीपीएस पीओ होता है उससे थोड़ा सा डाउन होता है, एकदम इस लेवल का नहीं होता है। जो लोग एग्ज़ाम दिए हुए हैं एक दो बार उनको तो पता होगा ये बात, जो लोग नहीं दिए होंगे वो इस बार देख लेंगे कि इसका जो लेवल होगा IBPS PO से थोड़ा सा ये नीचे होता है, इतना ज़्यादा टफ नहीं होगा जितना ये आपका आता है पीओ वाला। ठीक इसी तरीके से क्वाड्रेटिक क्वेश्चन से भी आप पूरे के पूरे 5 नंबर के क्वेश्चन निकाल सकते हैं। ओके, आपको मैंने इन सब पे वीडियोस भी दे रखी हैं, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। ठीक इसी तरह अगर नंबर सीरीज पे आते हैं तो 5 क्वेश्चंस तो आपके लगभग आएंगे ही आएंगे। इन 5 में से कम से कम आप 4 क्वेश्चंस तो अटेम्प्ट कर सकते हैं। नंबर सीरीज की वीडियो आपने अगर नहीं देखी है मेरी तो देख लीजिए, कम से कम 4 नंबर तो पा सकते हैं। एक अगर बहुत ज़्यादा टफ आ गया, नहीं समझ में आ रहा है तो भी छोड़ दीजिए। 4 नहीं तो कम से कम 3 तो एटलीस्ट आप यहाँ से अटेम्प्ट कर सकते हैं। आपने अगर मेरी मैंने जो 3 वीडियोज़ दी हैं उसको देखने के बाद पैटर्न आपका वही सेम रहता है। ओके, फिर हम हम यहाँ पे आ जाएँ वर्ड प्रॉब्लम पे। तो वर्ड प्रॉब्लम में आप कहाँ कहाँ से क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं, मतलब जो आसानी से आ जाएंगे। एक तो होगा आपका time and work, time and work से लगभग एक क्वेश्चन आपको मिलेगा, वहाँ से एक नंबर निकाल सकते हैं। और दूसरा जो आपको मिलेगा वो होगा प्रॉफिट एंड लॉस से, यहाँ से भी आप एक नंबर का क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। एक और टॉपिक है जहाँ से आप आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, वो होता है मेंसुरेशन। लेकिन मैंने ये पढ़ाया नहीं है तो मुझे नहीं पता है, अगर आपको आता है तो आप आसानी से यहाँ से एक नंबर और निकाल सकते हैं। ठीक है, तो ये तीन नंबर आपके हो गए। और बात मैं करूँ अगर डीआई की, डीआई पे अगर मैं आ जाऊँ यहाँ पे, तो इस डीआई में अगर यहाँ पे तीन डीआई आते हैं उस केस में अगर बात करता हूँ तो एक डीआई तो आपकी एकदम सिंपल आ जाती है, ठीक है, एक डीआई तो आपकी सिंपल रहती है, और जो दूसरी डीआई होगी वो आपकी लगभग मॉडरेट लेवल की रहती है, बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं तो बहुत ज़्यादा सिंपल भी नहीं। और जो तीसरा आपको डीआई का मिलेगा वो एकदम टफ लेवल का डीआई होता है, तो वहाँ से इस तीसरे डीआई को तो आपको टच करना ही नहीं है। इन दोनों डीआई के 10 नंबर में से कम से कम 7 नंबर के क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हैं और 7 मिनट के अंदर आसानी से कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे देखा जाए 45 मिनट हैं तो मैथ के लिए भी आप लगभग साढ़े बाईस मिनट लेके चलिए और रीजनिंग के लिए भी आप साढ़े बाईस मिनट लेकर के चलिए। तो यहाँ से देखा जाए तो सात मिनट में तो सात क्वेश्चन आप आसानी से पढ़ के कर सकते हैं। तो ये है आपका मैथ का सेक्शन। देखिए आप कितने नंबर का क्वेश्चन आसानी से कर सकते हैं। अप्रॉक्सीमेशंस पाँच क्वेश्चंस हैं, पाँच क्वेश्चंस को आप लगभग चार मिनट में कर सकते हैं ईजी, ठीक। पाँच नंबर ये हो गए। पाँच क्वाड्रेटिक क्वेश्चन को इसको भी आप चार मिनट में आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। चार मिनट में यहाँ पे समय ज़्यादा दे रहा हूँ उन बच्चों को ध्यान रखते हुए जिनकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा नहीं है। तो पाँच पाँच दस हो गया। नंबर सीरीज से आप तीन भी क्वेश्चन अगर आप लेके चलिए तो तेरह हो गया। यहाँ से डीआई में आप लेके चलेंगे सात क्वेश्चन तो कितना हो जाएगा बीस, और यहाँ से आपने तीन नंबर ले लिए तो आपके तेईस नंबर के क्वेश्चन लगभग हो जाते हैं। तेईस नंबर के क्वेश्चन साढ़े बाईस मिनट में करना कोई बड़ा काम नहीं है, ठीक है। समझिए लगभग एक मिनट में आप एक क्वेश्चन कर रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा टाइम है। मैं कहता हूँ कि लगभग तीस से छत्तीस सेकंड में एक क्वेश्चन आपको करना चाहिए अगर आपकी स्पीड अच्छी है तो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लगभग इसका दुगना टाइम मिल रहा है, एक मिनट में आप एक क्वेश्चन कर रहे हैं और ईजिली हो जा रहे हैं। कोई ऐसी बात नहीं है कि यहाँ पे अप्रॉक्सीमेशन बहुत ज़्यादा टफ होंगे या क्वाड्रेटिक क्वेश्चन टफ होंगे या नंबर सीरीज टफ होगा, कुछ नहीं। यहाँ पे आप सात नंबर निकाल लेंगे और ये बाकी का मिला जुला के आपको यहाँ पे मैथ में कम से कम आप तेईस नंबर आसानी से पा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपने देखा होगा। बाकी और चीज़ों को छोड़ दीजिए, मिक्सचर एलिगेशन छोड़ दीजिए, S I C C I छोड़ दीजिए, इन सब चीज़ों को छोड़ भी दीजिए, एक टफ लेवल का डी आई भी छोड़ दीजिए। तो इन सबको छोड़ कर भी आप तेईस नंबर के क्वेश्चन आसानी से कर सकते हैं और एक्यूरेसी के साथ अपने कर सकते हैं। लेकिन ये बात अगर आपने एग्जाम से पहले इस वीडियो को देखा है तभी आप समझ सकते हैं, वरना एग्जाम टाइम में क्या होता है कि आप दस क्वेश्चन आपको मिलते हैं, दस के दसों आप ट्राई करते हैं वर्ड प्रॉब्लम की कोई तो हो जाए, जबकि आपको ऐसा नहीं करना है। आपको पहले से ही टारगेट लेकर चलना है। टाइम एंड वर्क का दिखेगा मैं कर लूँगा, प्रॉफिट एंड लॉस का दिखेगा मैं कर लूँगा। तो आपको बस क्लिक करते जाना है, नेक्स्ट नेक्स्ट पे जहाँ भी टाइम एंड वर्क दिखा वहाँ पे रुकना है, प्रॉफिट एंड लॉस दिखा वहाँ पे रुकना है, मेंसुरेशन दिखा वहाँ पे रुकना है, बाकी और किसी पे रुकना ही नहीं और इन तीनों को आपको करके चलना होगा। तो आप प्री के लिए तो ये तीनों आप चैप्टर कवर करके रखिए, आगे आपका देखा जाएगा, ठीक है। तो इतनी बात आपको समझ में आई। तेईस नंबर आसानी से आप बाईस साढ़े बाईस मिनट में कवर कर सकते हैं, ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए इसी तरह हम रीजनिंग पे अगर आ जाएं तो पाँच नंबर का आपका Syllogism आएगा, तो इसमें कम से कम आप चार नंबर का क्वेश्चन तो कर ही सकते हैं। एक क्वेश्चन मैं सोच लेता हूं कि बहुत ज़्यादा अगर टफ आ गया तो नहीं करिएगा, ठीक है, जरूरी थोड़ी नहीं कि हर क्वेश्चन को करना ही करना है, वरना तो आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो आप पाँचों क्वेश्चन कर सकते हैं, मुझे आपके ऊपर वैसे शक नहीं है, पाँचों क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं।
इनइक्वलिटी से तो आप पांचों क्वेश्चन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो स्पेशल केसेज आते हैं, जैसे हमने देखा था नॉट इक्वल टू का केस और क्या क्या बहुत सारी वीडियोस हमने देखी है ना उस पर, तो वो वाले केस तो यहाँ पे आने की उम्मीद नहीं है। और जहाँ तक मुझे लगता है यहाँ पे कोडेड इनइक्वलिटीज़ भी नहीं आने वाली हैं, और अगर कोडेड आ भी जाती हैं तब पर भी आप पाँच नंबर के क्वेश्चन आसानी से कर लेते हैं अगर आपने मेरी वीडियो देखी हुई है तो। बहुत ज़्यादा टफ यहाँ से आपसे क्वेश्चन बनते नहीं हैं। डायरेक्शन सेंस का तीन नंबर तो आप ईजिली निकाल सकते हैं। डायरेक्शन सेंस पे अभी तक मैंने वीडियो दिया नहीं है। अगर आप लोग को लगता है कि इस पे मुझे वीडियो देना चाहिए तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बता दीजिएगा कि मुझे लगता है कि इजी टॉपिक है, सबको लगभग आता ही होगा, तो इसलिए मैंने इस पे वीडियो अभी तक नहीं डाला है। चाहिए तो बता दीजिएगा, दे दूँगा। ठीक इसी तरह तीन नंबर का जो ब्लड रिलेशन आएगा वो भी आप ईजिली कर लेंगे, बिल्कुल भी टफ नहीं होगा। कोडेड ब्लड रिलेशन आने का तो सवाल ही नहीं है, ठीक है। कोडेड वगैरह कुछ नहीं पूछा जाएगा, तीन नंबर के सिंपल क्वेश्चन होंगे, आप आसानी से कर सकते हैं। इसी तरह ऑर्डरिंग के क्वेश्चन भी आप तीनों कर सकते हैं, बिल्कुल भी टफ नहीं होते हैं, आप इजीली इन्हें सॉल्व कर सकते हैं और आपको पूरा नंबर मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप देखिए Syllogism के चार क्वेश्चन करने में ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको मिल लगेंगे तो चार मिनट लगेंगे। इसी तरह इनइक्वलिटीज़ का भी अगर देखा जाए, मुझे तो नहीं लगता तीन मिनट से ज़्यादा लगने चाहिए, फिर भी चार मिनट में ले लूँ। और डायरेक्शन सेंस और इन सारे क्वेश्चंस को करने में टोटल आपको दस मिनट लगेंगे। तो दस, चार, चौदह और चार, अठारह, अठारह मिनट में आपको कितने नंबर मिल रहे हैं? पाँच, चार, नौ, नौ, तीन, बारह, बारह, तीन, पंद्रह, पंद्रह और तीन, अठारह, अठारह नंबर आपको मिल रहे हैं अठारह मिनट में। बाकी का जो साढ़े चार मिनट बचा हुआ है आप इस सेक्शन में लगा सकते हैं। और इन साढ़े चार मिनटों में अगर आपने दो या तीन क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिए, मतलब जैसे आपका ये सिंगल फेसिंग वाला आ जाता है कि केवल अंदर फेस कर रहा है बाहर फेस कर रहा है, इस तरह का एक अरेंजमेंट सॉल्व कर लिया तो पाँच नंबर तो आप ईजिली यहाँ से भी निकाल सकते हैं, ठीक है। या फिर आपका मशीन इनपुट का क्वेश्चन अगर आ जाता है, वैसे उम्मीद तो नहीं है लेकिन अगर आ जाता है और आपका केवल सिंगल शिफ्टिंग का ही होता है कि एक ही नंबर केवल इधर उधर हो रहा है, तो मैंने आपको बताया है कैसे आपको करना है, बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। डबल का आएगा तब तो टच भी मत करिएगा क्योंकि वो आपका पूरा समय कंज्यूम कर लेगा। तो इन साढ़े चार मिनटों में आप यहाँ पे अपना कुछ सर फोड़ करके लगभग लगभग तीन नंबर के क्वेश्चन तो आसानी से कर सकते हैं। तो अगर मैं इसको लेके चलता हूँ इस तरीके से तो अठारह और तीन कितना हो गया, इक्कीस नंबर के क्वेश्चन आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। इक्कीस मिनट के क्वेश्चन बाईस मिनट में ईजिली आप कर सकते हैं, लेकिन आपको इसी तरह Strategy अपनी बना के रखनी होगी तभी कर सकते हैं। और जैसा मैंने बताया है अब इन सारे टॉपिक्स पे अपनी प्रिपरेशन को और हार्ड करिए, ठीक है, ताकि आपको कम से कम समय लगे। ये ध्यान रखिए कि आपके पास जो कंपटीटर्स हैं वो सालों साल बढ़ते जा रहे हैं, लेवल भी आपका इम्प्रूव होता जा रहा है, बच्चे भी अच्छे अच्छे आते जा रहे हैं। तो कट ऑफ जो आप सोच के चलते हैं कि कम रहेगा, तो कम कट ऑफ का मतलब क्या होगा कि आपका पेपर टफ आया है, अधिक कट ऑफ का मतलब क्या होगा, पेपर आपका आसान आया है। तो इस तरीके से आपको लेकर के चलना होगा और अपनी तैयारी को औरों की तुलना में ऊपर रखना होगा, औरों के बराबर रख के चलेंगे तब नहीं हो पाएगा। तो अगर देखा जाए तो 21 और 23 दोनों को आप जोड़ेंगे तो लगभग आप 44 नंबर के क्वेश्चन 45 मिनट में आप ईजिली कर सकते हैं। इसमें सोचिए आप 44 नंबर के अगर क्वेश्चन करके आते हैं 95% की एक्यूरेसी से, तो आपका ये सिलेक्शन होना यहाँ पे तय होता है। ठीक है, 44 क्वेश्चंस तो आपको अटेम्प्ट करके आने ही आने हैं 45 मिनट में, और यही क्वेश्चन आपके सारे बच्चे अटेम्प्ट करेंगे, लेकिन कुछ लोग होंगे जो अरेंजमेंट देखेंगे और वहीं पे लग जाएंगे तुरंत। अरेंजमेंट से तो स्टार्ट करना ही नहीं है, मैं हर वीडियो में आपको बताता हूँ। अरेंजमेंट हो गया या फिर पजल हो गया, वहाँ से तो स्टार्ट करना ही नहीं है। ऊपर ये जो आपको ग्रुप दिया गया है इसमें से किसी से भी स्टार्ट करिए, सबसे पहले इनको निपटा लीजिए, फिर इन पे आके अपना सर फोड़िए, क्योंकि ऐसे ही होते हैं टॉपिक। अगर आ गया तब तो ठीक है, नहीं आया तो आप जूझते रहेंगे और ये आएगा भी नहीं। तो आप पहले अपने सॉलिड सॉलिड जो नंबर हैं, लगभग 18 नंबर, वो एकदम कंफर्म कर लीजिएगा, 18 में से तो 18 मुझे मिल ही जाने हैं। इसी तरह मैथ की अगर बात करूँ तो कम से कम ये approximation, quadratic equation, number series और यहाँ पे वर्ड प्रॉब्लम में से 2-3 क्वेश्चन आप निपटा लीजिए, तो आपको लगभग 18 नंबर यहाँ से भी फिक्स हो जाते हैं। फिर आके आप डी डी आई में अपना समय वेस्ट कर सकते हैं। सॉरी, बुरा मत मानिएगा, समय वेस्ट करने का मतलब कि यहाँ पे आपको समय लग भी सकता है अगर सिंपल क्वेश्चन मिल गया, लेकिन अगर आप टफ वाले क्वेश्चन में फंस गए और आपको इतना दिमाग नहीं चला कि टफ टफ वाला डीआई है, टफ वाला डीआई का मतलब क्या हो गया, जैसे वहाँ पे आपको केसलेट्स मिल गया या फिर आपका सेट थ्योरी का ही कोई एग्जांपल और आ जाता है, या फिर आपको डबल ग्राफ मिल जाते हैं करने के लिए, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन एवरेज निकालना होगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस को अगर आप खुद से समझ नहीं पाते हैं तो फिर आप इसी में फंसे रह जाएंगे और आपका पूरा का पूरा टाइम केवल एक क्वेश्चन लेके जाएगा, जिसमें आप 7 नंबर पा सकते हो, उसको पूरा अटेम्प्ट करके आप 0 नंबर पाएंगे। ठीक है, तो इसलिए कह रहा हूँ कि आपका भी दिमाग है, क्या कर सकते हैं, कभी-कभी नहीं काम करता है, तो इस तरीके से आप अपने आप को बना के रखिएगा ताकि एग्ज़ाम टाइम से पहले आप मैनेज होके रखिए, एग्ज़ाम टाइम में हड़बड़ी ना हो। तो इतना अगर आप कर लेते हैं तो आपका 100% सिलेक्शन होना पक्का है। ओके, और इसके बाद अगर मेंस पे आएंगे प्री के बाद, तो उसकी Strategy थोड़ा सा डिफरेंट होगी, क्योंकि उसमें केवल मैथ और रीजनिंग ही नहीं होगा, उसमें आपके लिए कंप्यूटर भी आएगा, एक सब्जेक्ट आएगा, जनरल अवेयरनेस भी आएगा और एक आपका सब्जेक्ट भी होगा, हिंदी या इंग्लिश में से जो भी आपने चूज़ किया होगा वैसा एक सब्जेक्ट भी आपको देना होगा। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो मेन्स के लिए थोड़ा डिफरेंट Strategy के साथ आपको चलना होगा। वो आप प्री के बाद आप देखेंगे, मैं आपको वो भी इसी तरह कुछ डिस्कस करके बताऊंगा। लेकिन आप इस चीज़ पे अगर बने रहे जैसा मैंने बताया है तो देखिए आपका सिलेक्शन एकदम पक्का होगा। और ध्यान रखिए आपको औरों से आगे निकलना है, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं कंपटीशन के लिए क्या है कि आप अपने आप को बेहतर बनाइए, मैं कहता हूं कि कंपटीशन के लिए आप अपने आप को औरों से बेहतर बनाइए। आप खुद को बेहतर बना के क्या कर लेंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे अगर दूसरे आपसे ज़्यादा बेहतर हैं तो। तो औरों से अपने आप को बेहतर बनाइए, तभी आपका सिलेक्शन हो सकता है। और कभी भी आप लोअर जो कट ऑफ आता है एक्सपेक्टेड एग्जाम से पहले, उसको लेकर के प्रिपरेशन भूल कर भी ना करें, बल्कि जो अपर लेवल का कट ऑफ है, जैसे यहाँ पे रेंज बता दी मैंने कि 38 से लेकर 42 तक आपका कट ऑफ आ सकता है, इसी के बीच आपका रहना। तो अड़तीस को लेकर के आपको प्रिपरेशन नहीं करनी, मैंने आपको बताया भी तो आपको चौवालीस नंबर का यहाँ पे क्वेश्चन करना बताया है, ठीक है। तो ताकि आपका एक दो क्वेश्चन गलत हो सकता है, हम सब इंसान हैं, सबसे गलतियाँ हो सकती हैं, मुझसे भी, आपसे भी, किसी से भी हो सकती है गलती। तो गलती होने के लिए हंड्रेड परसेंट तो कोई कर नहीं सकता है। चौवालीस क्वेश्चन करेंगे, एक ना एक या दो क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा तो भी आपको डरने वाली बात नहीं होगी, इसलिए आप चौवालीस नंबर के क्वेश्चन तो बिल्कुल ही करिए। मेंस के लिए स्टडी मैं आपको फिर से बताऊंगा, आपका पहले प्री का एग्जाम हो जाए उसके बाद। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, आपको ये स्टडी पसंद आई कि नहीं आई, मुझे आप कमेंट करके बताइएगा। साथ ही साथ जो मैंने डायरेक्शन सेंस पे कहा है वीडियो देने के लिए, वो भी चाहिए कि नहीं, वो भी कमेंट करके आप बता सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करें, उनको भी बताएं कि क्या Strategy आपकी होनी चाहिए एग्जाम से रिलेटेड। और इस चैनल पे अगर आप नए हैं, आपको इसी तरह के वीडियोस चाहिए डेली जो मैं देता हूं, तो आज ही इस चैनल को Subscribe करिए, जिससे आपको इसी तरह के वीडियोज़ मिलते रहें और आप और भी अच्छा एग्जाम में कर पाएँ। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.